Hello friends and dear students, आज बैचलर इन फार्मेसी के एट्थ सेमेस्टर यानी फोर्थ ईयर के एक elective subject quality control and standardization of herbals, जिसका कोर्स कोड है BP 806ET, इसका एक Model Question Paper मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ, जो कि latest pharmacy council of India के एग्जामिनेशन पैटर्न और सिलेबस पर बेस्ड होगा। यानी आप भारतवर्ष के किसी भी यूनिवर्सिटी, किसी भी कॉलेज में अगर quality control and standardization of herbal drugs को एज ए इलेक्टिव सब्जेक्ट लेते हैं अपने एट्थ सेमेस्टर में, तो कुछ इसी प्रकार का प्रश्न पत्र आपको देखने को मिल सकता है। इस Model Question Paper में मैंने जितने भी प्रश्न लिए हैं वो सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर्स के डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में पूछे गए प्रश्न हैं। साथ ही साथ कुछ और इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो पूछे जा सकते हैं, जिनको मैंने यहाँ पर इंक्लूड किया है। यानी एग्जाम में जाने से पहले आपको एक बार इन सभी प्रश्नों को अच्छी तरीके से जरूर हल करके देख लेना चाहिए और इससे आपकी तैयारी भी बेहतर होगी और आपको हो सकता है इसमें से कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो पेपर में भी देखने को मिल जाए। मैं हूं Dr Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा हम सभी को मालूम है कि फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के लेटेस्ट एग्जामिनेशन पैटर्न में हमें तीन आवर्स का एक पेपर मिल दिखता है और जो टोटल 75 मार्क्स का होता है, तीन सेक्शंस में बटा होता है और ये सभी सेक्शंस हमको सॉल्व करने होते हैं। सेक्शन ए में very short answer type questions होते हैं, जिनके बारे में भी हम सभी जानते हैं, और इसमें खास बात ये होती है कि हमें सभी प्रश्नों को सॉल्व करना होता है, हमें कोई भी ऑप्शनल क्वेश्चन यहाँ पर देखने को नहीं मिलता। टोटल ट्वेंटी मार्क्स का ये क्वेश्चन पे होता है, सेक्शन जो होता है, और इसमें जो है हर सही आंसर के लिए हमें टू मार्क्स मिलते हैं। कुछ यूनिवर्सिटी या कुछ जगहों पर यहाँ पर fill in the blanks, true और फॉल्स या एमसीक्यूज भी देखने को मिल सकते हैं, but very short answer type question ही देखने को मिलेंगे। तो चलिए इसके क्वेश्चंस लेते हैं और इसके आंसर्स को भी मैं डिस्कस करूंगा, क्योंकि ये छोटे क्वेश्चंस हैं तो इनके आंसर डिस्कस किए जा सकते हैं। जैसे कि सबसे पहला प्रश्न है, define processed and finished herbs as per WHO। तो WHO के हिसाब से प्रोसेस्ड और फिनिश्ड हर्ब्स क्या है? तो जो हर्बल मेडिसिन हैं या जो हर्ब्स हैं, जिनको अब हम हर्बल मटेरियल्स, हर्बल प्रिपरेशंस के नाम से भी जानते हैं, इन सभी में बहुत सारे क्रूड मटेरियल्स जो कि प्लांट्स से मिल रहे होते हैं, खास करके जैसे लाइचेन है, एल्गी है, फंगी है, हायर प्लांट्स हैं, उन सभी जगहों से लिए जाते हैं। और ये क्रूड ड्रग्स जो होती हैं या क्रूड मटेरियल्स जो होते हैं वो लीव्स होती हैं, फ्लावर्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं, फ्रूटिंग बॉडीज़ होती हैं, सीड्स हैं, स्टेम्स हैं, वुड्स हैं, बार्क्स हैं, रूट्स हैं, यानी प्लांट के कोई भी पार्ट हो सकता है। तो ये जो हर्ब्स और उसके जो, जो प्लांट्स हैं या उसके जो मटेरियल्स हैं, जब इनको किसी प्रकार से प्रोसेस किया जाता है डिफरेंट वेज में, ताकि उनके फॉर्म्स में हम उनको चेंज कर सकें, जिसमें होल हर्ब्स या टीज़ या सिरप, इसेंशियल ऑयल्स, ऑइंटमेंट या रब्स, कैप्सूल्स, टैबलेट्स उनमें बना सकते हैं, जिसमें ये रॉ हर्ब्स जो हैं वो ग्राउंडेड या पाउडर्ड फॉर्म में होती हैं या इनका एक्सट्रैक्ट निकाल करके यूज़ किया जाता है, तो उसी को हम लोग प्रोसेस्ड हर्ब्स के नाम से जानते हैं। जो फिनिश्ड हर्ब्स हैं वो फिनिश्ड हर्बल प्रोडक्ट्स के नाम से भी जाने जाते हैं, जिसमें हर्बल प्रिपरेशंस होती हैं एक या एक से ज़्यादा हर्ब्स या हर्बल प्लांट्स की।
और अगर एक से ज़्यादा हर्बल प्लांट्स यूज़ किए जाते हैं किसी प्रिपरेशन तो हम लोग मिक्स हर्बल प्रोडक्ट्स बोलते हैं एज पर डब्ल्यू एच ओ। और जो फिनिक्स हर्बल प्रोडक्ट्स का नाम है या जो मतलब है उसमें मिक्सचर होते हैं हर्बल प्रोडक्ट्स के और साथ ही साथ उसमें एक्सिपिएंट्स मिले होते हैं, जैसे कि उसमें फ्लेवरिंग एजेंट है, उसमें स्वीटनिंग एजेंट है, उसमें स्टेबलाइजर्स हैं, उसमें डाइल्यूएंट हैं, ये सारी चीज़ें उसमें डाली जाती हैं एक्सिपिएंट्स और उसके बाद एक फॉर्मुलेशन जो है वो तैयार किया जाता है एक्टिव इंग्रेडिएंट्स के साथ, उसी को हम लोग फिनिश्ड हर्ब के नाम से जानते हैं। Next question is define teratogenicity and SOP. Teratogenicity जो है एक कॉमन टर्म है, जब भी कोई ड्रग या कोई केमिकल कंपाउंड किसी प्रेग्नेंट लेडी को दिया जाता है और उसमें उसके जो फिकस है, फीटस है या एम्ब्रियो है, उसमें स्ट्रक्चरल माल फॉर्मेलिटीज़ या फिर फंक्शनल एबनॉर्मेलिटीज़ जो है वो देखने को मिल जाती हैं। कहने का मतलब जो ड्रग टेराटोजेनिसिटी है वो उसकी वजह से जो स्टमक सॉरी जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं उनमें एबनॉर्मेलिटीज़ देखने को मिलती है उनके फीटस में, यानी कि जो बच्चा होने वाला है वो एबनॉर्मल होता है। अब ये जो ड्रग टेराटोजेनिसिटी होती है वो स्पेसिफिक होती है, स्पीसीज स्पेसिफिक होती है, साथ ही साथ ये डिपेंड करती है कि ड्रग का एक्सपोजर कितने समय के लिए दिया गया, कितनी डोज है या कितने ड्यूरेशन है उसका, उसके ऊपर भी। और जो इसमें खास करके जो मैटरनल फिजियोलॉजी है, एम्ब्रियोलॉजी है या जेनेटिक्स है, इन सभी चीज़ों को भी ध्यान में रखना पड़ता है। Next question is sorry next term is SOP. SOP का फुल फॉर्म होता है standard operating procedure. S for standard, O for operating, P for procedure. यानी किसी भी फॉर्म आप uh, क्या नाम है प्रोसेस को करना चाह रहे हैं, खास करके एज पर डब्ल्यू एच ओ या किसी गाइडलाइन के थ्रू करना चाह रहे हैं, एज पर फार्माकोपिया या फिर एज पर आई सी एच, तो जब भी हम किसी भी चीज़ को, जैसे मान लीजिए कोई एक्सट्रैक्शन करना है या कोई आपको टेस्ट परफॉर्म करना है, तो उसके जो ईच एंड एवरी स्टेप्स हैं वो हमारी रेगुलेटिंग बॉडी के द्वारा पूर्णतया क्या नाम है फिक्स होते हैं और एक स्पेसिफाइड मैनर में होते हैं, और वो जहाँ लिखा होता है उसी को हम लोग स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बोलते हैं, और हमें उन्हीं प्रोसीजर्स को फॉलो करके उस टेस्ट को या उस प्रोसीजर को परफॉर्म करना पड़ता है, तो उसे हम लोग एसओपी के नाम से जानते हैं। Next is name examples of herbal drug interaction. जब हर हर्बल प्रोडक्ट्स लिए जाते हैं तो खासी खास किसी और जो ड्रग्स हैं, एलोपैथिक ड्रग्स हैं, उनके साथ उनका इंटरेक्शन हो सकता है। उसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि एक अच्छे एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने रख रहा हूँ, जैसे जिंको बेलोबा जो होती है ड्रग, अगर उसको जो है वारफेरिन या एस्पिरिन के साथ लिया जाए तो वो ब्लीडिंग जो है वो कॉज कर सकती है। साथ ही साथ अगर जो है इसी ड्रग को हम लोग थायजाइड डायरेटिक्स के साथ ले लें, जिनको जिनको को जिंको को, तो क्या होता है कि ब्लड प्रेशर को वो हाई करने का काम करती है। साथ ही साथ जो है टेराजोडोन के साथ जो है वो आपका कोमा भी कर सकती है। पाइनेक्स जिनसेंग की अगर बात करें तो इसके जो जो ड्रग है अगर इसको लिया जाता है तो वॉरफेरिन और अल्कोहल इत्यादि के ब्लड कंसंट्रेशन को ये कम करने के काम में आती है, यानी उसके साथ इंट्रैक्शन इस प्रकार का इसका होता है। अगर हाइपरेसियम, हाइपर सीएम ड्रग की बात की जाए तो ये ब्लड कंसंट्रेशन जो है उसको कम करती है बहुत सारी ड्रग्स की, जैसे कि एग्जांपल है साइक्लोस्पोरिन है या मिडाजोलाम है इनकी, या एमिट्रिप्टिलिन है जो कि वॉरफेरिन है। ये सभी इंपॉर्टेंट ड्रग्स हैं और इनको अगर इन प्लांट ड्रग्स के साथ ले जाते हैं जैसे कि हाइपर सीएम के साथ, तो इसके ब्लड कंसंट्रेशन को ये ड्रग्स कम करती हैं। तो ये सभी एग्जाम्पल्स हैं हर्बल ड्रग इंटरेक्शंस के। कुछ अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, that is what are the objectives of GAP, G A P. अब इसका फुल फॉर्म पहले जान लें। जी मतलब गुड, ए फॉर एग्रीकल्चर और पी फॉर प्रैक्टिसेस। तो गुड एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस जो है उसके काफ़ी सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं। एक तो ये कि जो प्लांट मटेरियल्स हैं जो हर्बल मेडिसिन में जनरली हम लोग यूज़ कर रहे हैं उनकी क्वालिटी बन करके आए, उनको सही सही क्वालिटी के सही प्रोडक्ट जो है हमको प्राप्त हो। दूसरा जो है ज़्यादा मात्रा में जो है वो क्रॉप जो है वो हो, ये भी गुड एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस के अंतर्गत आती है। साथ ही साथ जो इसका ऑब्जेक्टिव वो ये, वो ये है कि सपोर्ट देना ताकि सस्टेनेबल जो कल्टीवेशन है जिसकी वजह से प्लांट और एनवायरनमेंट का कंजर्वेशन जो है वो भी हो सके। इसके साथ ही साथ गैप का एक और काम है कि ये गाइड डेवलपमेंट करती है ताकि जो नेशनल गाइडलाइंस हैं गैप की वो जो है मिले और स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जो है वो भी लोगों तक पहुंचा पाए, ये भी इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं। इसके साथ ही साथ जो पेस्टिसाइड या हर्बिसाइड्स इत्यादि का उपयोग है वो किस प्रकार से करना है, कब कर, कब करना है, कितनी मात्रा में करना है, इन सभी चीज़ों का और कौन-कौन से इक्विपमेंट्स इत्यादि का प्रयोग करना है, कौन सी फसल को कब कल्टीवेट करना है, ये सारी जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो सब बेहतर तरीके से लोगों तक पहुंचाना, उसकी गाइडलाइंस देना, एसओपीज देना, ये ऑब्जेक्टिव्स हैं हमारे गुड एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस के। Next is discuss herbal drug standardization. Herbal drug standardization जो है वो स्टैंडर्डाइजेशन होता है हर्बल मेडिसिन का या हर्बल प्रिपरेशंस का, जिसकी वजह और ये किस चीज़ पे होता है, ये प्रोसेस होती है of prescribing a set of standards या फिर इनहेरेंट कैरेक्टरिस्टिक या फिर कंस्टिट्यूएंट पैरामीटर्स, डिफेक्टिव जो डेफिनेटिव जो क्वालिटेटिव या क्वांटिटेटिव वैल्यूज़ हैं किसी भी चीज़ के लिए, और साथ ही साथ जो है एश्योरेंस होती है क्वालिटी की, इफिकेसी की, सेफ्टी की और रिप्रोड्यूसेबिलिटी की। यानी जो भी ड्रग आप ले रहे हैं वो एक क्वालिटी प्रोडक्ट है, सेफ, सेफ है और इफिके-, इफिकेसी उसकी अच्छी है। सारी बातें जो है हमें स्टैंडर्डाइजेशन के द्वारा ही पता चलती है। इसमें काफ़ी सारे प्रोसेस होते हैं जिसके थ्रू आप इसको कर सकते हैं, जैसे कि मैक्रोस्कोपी है, माइक्रोस्कोपी है, हिस्टोकेमिस्ट्री हम पढ़ते हैं, पाउडर स्टडी करते हैं, फिजिकोकेमिकल प्रॉपर्टीज़ की स्टडीज़ करते हैं, फाइटोकेमिकल एनालिसिस इत्यादि करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। और आगे चल करके इंस्ट्रूमेंटल एनालिसिस वगैरह भी हम परफॉर्म करते हैं, जैसे कि हम टीएलसी कर सकते हैं, एचपीटीएलसी इत्यादि कर सकते हैं, जो कि हमें स्टैंडर्ड ड्रग, जो ड्रग का जो वैल्यू है, स्टैंडर्ड वैल्यू, उसको पता करने के काम में आता है। Next is acute toxicity test and its significant. Acute toxicity test जो है वो ड्रग की टॉक्सिसिटी या किसी केमिकल की टॉक्सिसिटी को पता करने के लिए किया जाता है। एक्यूट टॉक्सिसिटी टेस्ट जो है वो डिटरमाइन करता है लीथल डोज या कंसंट्रेशन किसी भी सब्सटेंस या ड्रग की, जो कि 50% डेथ कॉज करता है एक टेस्ट पॉपुलेशन में। जैसे किसी भी एनिमल को लेकर के हम टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं और उसके 50% जो पॉपुलेशन है अगर वो डेथ की तरफ चला जाता है तो उसे हम लोग एक्यूट टॉक्सिसिटी टेस्ट के रूप में रखते हैं, जिसे हम एल डी लीथल डोज या लीथल कंसंट्रेशन 50 के नाम से जानते हैं, एल डी फिफ्टी या एल सी फिफ्टी के नाम से जानते हैं, जो कि एक शॉर्ट टर्म एक्सपोजर के अंतर्गत आता है। अब ऐसा नहीं कि बहुत लंबे समय तक किसी ड्रग को देना है, इसको अगर सिंपल शब्दों में कहें तो कह सकते हैं एक्यूट टॉक्सिसिटी जो है वो एडवर्स इफेक्ट्स हैं जो कि किसी भी ओरल या डर्मल एडमिनिस्ट्रेशन किसी भी single dose of the substance या ड्रग को दी जाती है और एक मल्टीपल डोज दी जा सकती है 24 आवर्स में, या फिर अगर कोई गैसियस चीज़ है तो उसको इनहेलेशन दिया जाता है लगभग 4 घंटे के लिए एक्सपोजर दे करके। और अगर उस, जिस टेस्ट एनिमल्स को दिया जा रहा है, मान लीजिए 10 एनिमल्स को ये चीज़ें दी गई और उसमें से 50% की अगर डेथ कॉज हो गई तो इसका मतलब कि वो टॉक्सिक है और उसको हम आगे फर्दर यूज़ नहीं कर सकते हैं। टॉक्सिसिटी जो टेस्टिंग है वो एक इसेंशियल रोल प्ले करती है, जो, जो कि जो पोटेंशियल एडवर्स इफेक्ट हैं किसी भी केमिकल्स या ड्रग्स का उसको जानने के लिए, तो ये काफ़ी काम की चीज़ हमारे लिए हो जाती है। Next is define shelf life and give its significance. तो जो सेल्फ लाइफ है वो किसी भी ड्रग की या किसी भी uh, क्या नाम है मेडिकल प्रोडक्ट की या किसी भी सब्सटेंस या किसी केमिकल की वो एक्सपायरेशन डेट के बारे में भी जनरली बताती है। ये टाइम फ्रेम होता है जिसमें वो ड्रग या केमिकल कंपाउंड या मेडिकेशन जो है वो प्रूव होती है कि वो सेफ है, इफेक्टिव है despite exposure to various environmental factors, जिसमें टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, लाइट इटीसी सब कुछ आती है। जो सेल्फ लाइफ होती है वो की फैक्टर होता है एक प्रोडक्ट की सेफ्टी, क्वालिटी और उसकी वैल्यू को पकड़ने के लिए या उसको जानने के लिए। और जो ज़्यादा लंबे समय के लिए जिसकी सेल्फ लाइफ जिन प्रोडक्ट्स की ज़्यादा होती है वो बहुत ही कम ऐसा पाया जाता है कि वो स्पॉयल हो या एक्सपायर करें जल्दी, और उनकी जो क्वालिटी होती है वो हायर होती है जब तक कि वो अच्छी तरीके से उनका स्टोरेज इत्यादि किया जाए। तो, तो ये सारी चीज़ें जो हमें इससे पता चलती हैं। Next is define swelling index. Swelling index जो है वो फार्माकोग्नोसी में किया जाता है प्लांट्स की एक क्वालिटी चेक करने के लिए, और वो क्वालिटी है उसकी कि वो कितना वाटर को अपटेक करेगी और स्वेल करेगा। तो ये स्वेलिंग इंडेक्स जो है वो है वॉल्यूम, जिसे हम लोग एक्सप्रेस करते हैं मिलीलीटर्स में, जो कि ऑक्यूपाइड किया जाता है एक gram of the herbal drug and the adhering mucilage के द्वारा, जिसमें जब ये स्वेलो करती है एक एक्वस लिक्विड में for the four hours, four hours के लिए रख करके। तो जो स्वेलिंग इंडेक्स होता है वो one of the most important parameters होता है एक किसी प्लांट मटेरियल की वाटर अपटेक की कैपेसिटी को और उसके स्वेल करने की कैपेसिटी को जानने के लिए। ये इंडेक्स जो है पर्टिकुलरली जो है वो हम लोग डिटेक्ट करते हैं level of the mucilaginous substance और हाइड्रोजेल्स को जानने के लिए। Next question is a give applications of TLC with reference to herbal drug standardization. TLC यानी थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी जो है वो एक टेक्निक है जो कि यूज किया जाता है fast screening of the हर्बल प्रोडक्ट्स की, ताकि उनको आइडेंटिफाई किया जा सके। और जो डिफरेंट हर्बल स्पीसीज हैं, जैसे कोई एक प्लांट आपको लेना है और उसके डिफरेंट स्पीसीज लगभग देखने में एक जैसी होती है, तो उन सभी के बीच में डिफरेंस करने का काम जो है वो टीएलसी के द्वारा हम कर सकते हैं और जो स्टैंडर्ड्स हैं वो मेंटेन कर सकते हैं। One of the major advantage जो टीएलसी के साथ होता है वो इसकी आ, किसी भी चीज़ को ट्रेस करने की जो कैपेसिटी है वो बहुत ही बढ़िया है। हम इसे ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं ऑप्शनल पैरामीटर्स के द्वारा, जैसे कि सैंपल का जो एप्लीकेशन है, प्लेट का जो डेवलपमेंट है या जो डेरिवेटेशन है। तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा काम में आती है डिफरेंट ड्रग्स को स्टैंडर्डाइज करने के लिए और जो क्वालिटी ड्रग्स हैं उसको पहचानने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए और डिफ्रेंशिएट करने के लिए डिफरेंट हर्बल स्पीसीज को। Next question is define S value and give its significance. जब हम किसी ड्रग के या किसी पार्ट ऑफ द प्लांट के मिनरल सैंपल्स को या मिनरल्स कितना उसमें अंदर प्रेजेंट है उसको जानना चाहते हैं, तो हम उसे सिंपली बर्न कर देते हैं, उसको ऐश में कन्वर्ट कर देते हैं जला करके। और ये जो ऐश होती है वो एक ऐश वैल्यू जो होती है वो मेजरमेंट होती है कि कितना मिनरल प्रेजेंट है किसी प्लांट सैंपल में। तो जो एस वैल्यू है वो डिटरमाइन करने के लिए हम समझ सकते हैं कि ये एक चीज़ और डिटरमाइन करती है, दैट इज़ एक्सट्रैक्टिव वैल्यू जो है उस प्लांट की वो कितनी है, या फिर न्यूट्रिशन जो कंटेंट है प्लांट का वो कितना है। तो जो टोटल एस वैल्यू है वो एक गुड इंडिकेटर होती है purity of the plant sample की भी। तो जो टोटल एस वैल्यू है उसको कैलकुलेट करने के लिए हम लोग टोटल एश परसेंटेज में निकालते हैं, weight by weight is equal to weight of the ash जो एश आपको मिली है और upon the weight of the sample into hundred से उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो जो टोटल एस वैल्यू होती है वो 11.75 अगर परसेंट है तो माना जाता है कि बढ़िया है। जो एसिड इंसॉल्युबल एस होती है वो 7.45% के आसपास और जो वाटर सॉल्युबल एस होती है वो 7.85 के आसपास होनी चाहिए। इसका मतलब कि अगर ऐसा कुछ है किसी रूट प्लांट ड्रग का, जैसे कि एग्जांपल ले रहे हैं, तो वो माना जाता है कि वो बेस्ट एक्शन और इफेक्ट जो है वो शो कर सकती है। इसी में एक और क्वेश्चन जोड़ दिया, दैट इज और डिफाइन बिटरनेस वैल्यू, क्योंकि ये सभी प्रश्न काफ़ी बार पूछे गए हैं। तो define bitterness value, bitterness value जो है वो यूरोपियन फार्माकोपिया के द्वारा जो है डिफाइन की गई थी, जिसमें बत-, उनके हिसाब से क्या शब्द हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। That is the reciprocal of the dilution of the compound a liquid और extract that still has a bitter taste. यानी कि हम इसको जो भी केमिकल हमको लेना है या जो भी सब्सटेंस है, जो भी एक्सट्रैक्ट आउट हमने किया है, उसको हम लोग डाइल्यूट करते हैं और डाइल्यूट करने, कितना डाइल्यूट करने के बाद भी उसकी बिटरनेस बची रहती है, उसको हम लोग कंपेयर करते हैं with the quinine hydrochloride. Quinine hydrochloride की जो बिटरनेस वैल्यू है उसके साथ इसको अपनी ड्रग को हम कंपेयर करते हैं। तो जो बिटरनेस वैल्यू है वो एक्सप्रेस किया जाता है unit equivalent to the bitterness of the solution of containing 1 gram of quinine hydrochloride in two hundred, sorry, two thousand millilitre या फिर 2 लीटर में क्यूनिन हाइड्रोक्लोराइड को लेना है, 1 ग्राम वेट कर लेना और जितनी उसकी बिटरनेस है उस उतना ही डाइल्यूशन करते हैं हम अपने सब्सटेंस का और फिर चेक करते हैं कि इसकी बिटरनेस वैल्यू क्यूनिन से कितनी ज़्यादा है या कम है, उसी के रेफरेंस में हम लोग बताते हैं कि बिटरनेस वैल्यू कैसे निकलेगी। तो यही इसका बिटरनेस वैल्यू है। तो ये हो गया इसका डेफिनेशन। नेक्स्ट इज सेक्शन बी, जिसमें हम लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस ले रहे हैं। ये सेक्शंस ऊपर नीचे हो सकते हैं एज पर द यूनिवर्सिटी या कॉलेज, कि कोई सेक्शन ऊपर आ रहा है, कोई सेक्शन नीचे आ रहा है, मतलब छोटे वाले क्वेश्चन ऊपर आ रहे हैं या बड़े वाले क्वेश्चन ऊपर आ रहे हैं, बट पेपर का पैटर्न लगभग ऐसे ही रहता है। इसकी खास बात ये होती है कि इसमें हमें तीन क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, तीन में से दो आपको जो बेहतर तरीके से आ रहा है उसको आप एग्जाम में लिख सकते हैं और हर सही आंसर के लिए आपको टेन मार्क्स मिलता है, यानी ये भी जो सेक्शन है वो ट्वेंटी मार्क्स का होता है। अब इसे यहाँ एक्सप्लेन नहीं करेंगे, सिर्फ आपको क्वेश्चंस बता रहे हैं। जो भी बुक से आप पढ़ते हैं, जिस भी नोट से आप पढ़ते हैं, जिस भी टीचर्स के गाइडलाइंस के थ्रू आप पढ़ रहे हैं, वहाँ पे आप जा करके इसको डिटेल कर सकते हैं। ये जो सब्जेक्ट के क्वेश्चंस हैं वो आपको हर्बल ड्रग टेक्नोलॉजी जो आप पहले पढ़ चुके हैं सिक्स सेमेस्टर में, या कोग्नोसी जो आपने फार्माकोग्नोसी फाइटोकेमिस्ट्री पढ़ी है, वहाँ से भी आपको इनके ज़्यादातर क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे, क्योंकि लगभग सिलेबस सेम है। तो पहला प्रश्न इसमें explain the quality control of herbal drugs as per W H O guidelines and I C H guideline for the quality control of the herbal drugs. तो डब्ल्यू एच ओ गाइडलाइन और आई सी एच गाइडलाइन आपको यहाँ पर बतानी है। Next is explain the infrastructural and general requirement of herbal drug industry as per the good manufacturing practices. G M P के थ्रू जो जी एम पी की रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, क्या जनरल रिक्वायरमेंट होनी चाहिए एक हर्बल ड्रग इंडस्ट्री के लिए, वो आपको बतानी है। Next explain the role of chemical and biological markers in the standardization of herbal products, या फिर एक क्वेश्चन मैं और जोड़ दे रहा हूँ क्योंकि काफ़ी बार पूछा गया है, write a note on various herbal pharmacopoeias, या जो डिफरेंट हर्बल, हर्बल फार्माकोपियाज हैं उनके बीच में डिफरेंस भी कई बार पूछा गया है, तो ये आप देख करके तैयार कर लीजिएगा। Next section is section C, जिसमें हमें शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं और इसमें हमें जनरली सात सेवन क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। उसमें से फाइव जो है वो आपको अच्छी तरीके से जो आ रहे हैं वो सॉल्व करेंगे और हर सही आंसर के लिए आपको सेवन मार्क्स मिलेगा। टोटल थर्टी फाइव मार्क्स का ये सेक्शन होता है, यानी ये जो सेक्शन होता है वो सबसे ज़्यादा स्कोरिंग होता है। तो इसमें आपका पहला प्रश्न है detail notes on the evaluation of commercial crude drugs intended for the use. Next question is write the application of chromatography techniques like H P T L C. इस पे अलग से क्वेश्चन कई बार पूछे गए एच पी टी एल सी से, इसीलिए मैंने यहाँ पर ये like H P T L C add कर दिया है। बट और जो क्रोमेटोग्राफी टेक्निक्स हैं उन पर भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं या एक जनरल क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। In the standardization of herbal drugs, herbal drugs में इनका एप्लीकेशन क्या है। Next is write a note on G L P और G M P, good laboratory practices या फिर good manufacturing practices in herbal drug industry, उस पर आपको एक नोट्स भी लिखने के लिए आ सकता है। Next is describe the various parameters to be included in a protocol for the stability testing. Stability testing में कौन कौन से प्रोटोकॉल और पैरामीटर्स जो है वो लिए जाते हैं। Next is discuss the protocol for clinical guidelines in the herbal medicine.
What is traditional system of medicine, ये बहुत बार पूछा गया है। What are the GLP requirements in the traditional system of medicine, good laboratory practices requirement क्या क्या चाहिए ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ मेडिसिन, जिसमें आपका होम्योपैथी है, आयुर्वेदा है, सिद्धा है, यूनानी है, इन सभी के लिए। Next is write a note on the preparation of documents for new drug application and export registration. अगर कोई नया ड्रग uh, खोजी गई है उसका, तो किस प्रकार से उसका न्यू ड्रग एप्लीकेशन फाइल किया जाएगा पेटेंट के लिए या फिर उसको मार्केट में लाने के लिए, और साथ ही साथ अगर कोई बाहर से लेना चाहता है तो या बाहर के लिए है भेजना है तो एक्सपोर्ट किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन, एक्सपोर्ट किस प्रकार से करते हैं, उसका जो रजिस्ट्रेशन किया जाता है उसके लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर किए जाते हैं उसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। Next last question is write a note on good practice for harvesting and storage of herbal products. Herbal products का हार्वेस्टिंग और उसका स्टोरेज किस प्रकार से किया जा सकता है, उसके लिए क्या-क्या गुड प्रैक्टिसेस हैं वो भी कई बार पूछा गया है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो कि पूछा जा सकता है। तो ये था आज का हमारा वीडियो जहाँ पर हमने एक इलेक्टिव सब्जेक्ट जो आपका है हर्बल स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ Harbals का, इस पर हम लोग एक Model Question Paper आपके सामने रखे हैं जो कि लेटेस्ट एग्जामिनेशन पैटर्न और सिलेबस पर बेस्ड है, तो आपको हेल्पफुल हो सकता है। अगर इसका जो PDF link है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ये सब्जेक्ट क्योंकि इलेक्टिव सब्जेक्ट्स हैं, अभी हम लोगों ने इसके वीडियोस तो नहीं बनाए, बट जो भी बुक से पढ़ते हैं उन, उनसे आपके, आपको इन सभी प्रश्नों के उत्तर जो है वो अच्छी तरीके से पढ़ करके, समझ करके, लिख करके तैयार कर लेना चाहिए। और आशा करता हूँ कि पेपर आपको मदद करे आपकी तैयारी करने में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।